भारत माता की मद्ध प्रदेश के गवणर श्री मंगुभाई पटेल, मुख्य मंत्री भाईश्टिवराजी, केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी गाण, पंचाई दिराज मंत्रावे का नेत्रूत्व कर रहे हैं भाईगिर्राजी, विधाईगण, साउसदगण, अन्य सभी महारुफाओं, और बड़ी संख्या में यहां पधारे, मेरे प्यारे भाईवों और बहनों, जीवा की इस एतियासिक धर्ती से मैं मा विंद्वासिनी को प्रणाम करता हूँ, यह धर्ती शुर्वीरों की है, देश के लिए मर मिटने वालों की है, मैं अंगिनतबार रिवा आया हूँ, आपके बीच आया हूँ, और हमेशा मुझे आपका भरपूर, प्यार और स्नेल मिलता रहा है, आज भी इतनी बड़ी संख्या में आप सभी लोग हमें आशिर्वाद देने आये हैं, मैं आप सभी का रदय से आभार व्यक्त करता हूँ, आप सभी को देश की ढ़ाई लाग से अधिक पंचायतों को राष्ट्रिय पंचायती राज दिवस की बहुत बहुत सुबकाम राएं, आज आपके साथ ही तीस लाग से जादा पंचायत प्रतिनी दिवी हमारे साथ वर्चुली जुड़े हुए हैं, ये निश्चित रुप से भारत के लोक तंत्र की बहुत ही ससक्त तश्वीर है, हम सभी जनता के प्रतिनीदी है, हम सभी इस देश के लिए, इस लोक तंत्र के लिए समर्पीत है, काम के दाइरे बले ही अलग-अलग हो, लेकिन लक्ष एक ही है, जन सेवा से राष्ट्र सेवा, मुझे खुशी है कि गाउं गरिब का जीवन आसान बनाने के लिए, जो भी योजनाई केंद्र सरकार ने बनाई है, उन्हें हमारी पंचयते, पूरी निश्ठा से जमीन पर उतार रही है, भाई और भेनों, आज यहाँ ई-ग्राम स्वराज और ई-ग्राम पोर्टल को मिला कर, जो नई व्यवस्ता लॉंच की गई है, उससे आपका काम और आसान होने वाला है, पी-एम स्वामित्व योजना के तहद भी देश के 35 लाग ग्रामीर परिवारों को प्रोपर्टी कार दिये गए हैं, आज मद्द प्रदेश के विकास से जुड़ी 17,000 करोड रुपिय से अधिकी परियोजनाओं का सिलान्यास और लोकारपन भी हुआ है, इसमें रेलिवे के प्रोजेक्ट्स हैं, गरीबों को पक्के घर के प्रोजेक्ट्स हैं, पानी से जुड़ी परियोजनाओं हैं, गाउं गरीब का जीवन आसान बनाने वाले, रोजगार का निर्मान करने वाले, इन प्रोजेक्ट्स के लिए भी मैं आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ। साथियों, आज़ादी के इस अमरित काल में, हम सभी देशवासियों ने विख्षीद भारत का सपना देखा है और उसे पूरा करने के लिए दिन, रात, महनत कर रहे हैं। भारत को विख्षिद बनाने के लिए भारत के गाउं की सामाजिक ववस्ता को विख्षिद करना जरूरी है। भारत को विख्षिद बना के लिए भारत के गाउं की आर्थिक ववस्ता को विख्षिद करना जरूरी है। भारत को विख्षिद बना के लिए भारत के गाउं की पंचायत व्यवस्ता, पंचायती व्यवस्ता को भी विख्षिद करना जरूरी है। इसी सोच के साथ हमारी सरकार देश की पंचायती राज ववस्ता को मजबूत करने के लिए लगातार काम कर रही है। पहले की सरकारों ने कैसे पंचायतों से भेदभाव किया और उनसे उल्टा कैसे हम उन्हें ससक्त कर रहे हैं। पंचायतों में सुभीधा बढ़ा रहे हैं। ये आज गाउवाले भी देख रहे हैं, देश के लोग भी देख रहे हैं। 2014 के पहले पंचायतों के लिए बित्त आयोक का अनुदान सत्रा हजार करोड रुपिय से भी कम था। आकड़ा याद रखोगे आप? आकड़ा याद रखोगे? कुछ आप बताओगे तो मुझे पता चलेगा, याद रखोगे? 2014 के पहले सत्रा हजार करोड चे कम, क्या इतनी कमरासी से, इतना बड़ा देश, इतनी सारी पंचायते, कैसे अपना काम कर पाती? 2014 में हमारी सरकार आने के बाद, पंचायतों को मिलने वाला ये अनुदान, सत्तर हजार से बढ़ा कर, दो लाख करोड रुपिय से जादा हो गया है, आप बताएंगे, मैंने कितना बताया, पहले कितना था? अब कितना हुआ? अब आप अंदाज लगा सकते हैं, काम कैसे करते हैं? मैं आपको दो और उदान देता हूँ, दो हजार चाउदा से पहले के दस वर्सों में, मैं उन्दस साल की बात करता हूँ, केंद्र सरकार की मदद से, छे हजार के आसपास ही पंचायत भवन बनवाए गए थे, पूरे देश में करीब करीब छे हजार पंचायत गर बने थे, हमारी सरकार ने आट साल के अंदर अंदर तीस हजार से जादा नए पंचायतों भवान का निर्मान करवा चुकी है, अब ये आंकड़ा भी बताएगा, कि हम गावों के लिए कितने समर्पीत है, पहले की सरकार ने गराम पंचायतों तक आप्टिकल फाइबर पहुंचाने की योजना भी शुरू की थी, लेकिन यूस योजना के तहट देश की सत्तर से भी कम, सौ भी नहीं, सत्तर से भी कम गराम पंचायतों को आप्टिकल फाइबर से जोड़ा गया था, वो भी शहर के भार जो नद्दिक में पंचायत पढ़ती थी, वहाँ पर गए थे, यह हमारी सरकार है, जो देश की दो लाग से ज़्यादा पंचायतों तक आप्टिकल फाइबर को ले गई है, फर्क साफ है दोस्तों, आ जाते के बाद की सरकारों ने, कैसे भारत की पंचायती राज ववस्ता को द्वस्त किया, मैं इसके विस्तार में नहीं जाना चाहता, जो व्यवस्ता आजादी के भी सेक्डों वर्स, हजारों वर्सों पहले से थी, उसी पंचायती राज ववस्ता पर, आजादी के बाद, भरोसा ही नहीं किया गया, कुछ जबापू कहते थे, भारत की आत्मा गावों में बस्ती है, लेकिन कॉंग्रेस ने गांधी के विचारों को भी अन्सुना कर दिया, नम्बे के दसक में पंचायती राज के नाम पर, खाना पूर्ती जरूर की गई, लेकिन फिर भी पंचायतों की तरफ वो ध्यान नहीं दिया गया, जिसकी जरूरत थी, साथियों, 2014 के बाद से, देश ने अपनी पंचायतों के ससक्तिकर्ण का बीड़ा उठाया है, और आज इसके परणाम नजर आ रहे हैं, आज भारत की पंचायते, गावों के विकास की प्रानवायू बनकर उभर रही है, ग्राम पंचायते, गावों की आवशक्ता के अनुसार, गावों का विकास करे, इसके लिए ग्राम पंचायत विकास योधना बनाकर काम किया जा रहा है, साथ क्यों, हम पंचायतों की मदद से, गावों और शहरों के बीच की खाई को भी लगातार कम कर रहे हैं, डिजिटल क्रांती के इस दौर में, अब पंचायतों को भी स्मार्ट बनाया जा रहा है, आज पंचायत तर पर योधनाय बनाने से लेकर उन्हें लागू करने तक मैं टेक्नोलोजी का भरपूर इस्तमाल हो रहा है, जैसे आप लोग अमरुद सरवरोवर पर इतना काम कर रहे हैं, इन अमरुद सरवरोवर के लिए जगह चुनने में, काम पूरा करने में, हर स्तर पर टेक्नोलोजी का खूब इस्तमाल हुआ है, आज यहाँ इग्राम स्वराज जैम इंट्रिगेटेड पोर्टल का सुभारम भी किया गया है, इससे पंचायतों के माध्धम से होने वाली खरीद की प्रक्रिया सरल और पारदर्शी बनेगी, इससे अब पंचायतों को कम किमत में सामान मिलेगा, और स्थानिय छोटे उद्योगों को भी अपना सामान बेचने का एक ससक्त माध्धम मिल जाएगा, दिद्व्यांगों के लिए ट्राइसिकल हो, या बच्चों की पढ़ाई से जुड़ी चीज़े, पंचायतों के सब सामान इस पॉर्टल पर आसानी से मिलेगा, भाई और भेनों, आदूनिक टेक्नोलोजी का एक और लाब, हम पी-एम स्वामित्व योजना में भी देख रहे हैं, हमारे यहां गाउं के घरों के प्रॉपर्टी के कांगजों को लेकर बहुत उल्जने रही है, इसके चलते भली भाती के बाद विबाद होते हैं, अवेज कब्जों की आशंका होती है, पी-एम स्वामित्व योजना से अब ये सारी स्थितियां बदल रही है, आज गाउं गाउं में ड्रोन टेक्नोलोजी से सर्वे हो रहा है, मैप बन रहे हैं, इसके आधार पर बीना किसी भेदभाव के कानूनी दस्तावेज लोगों के हाथ में सौपे जा रहे हैं, अभी तक देश भर में 75,000 गाउं में प्रोपर्टी कार देने का कारिय पूरा हो चुका है, और मुझे खुसी हैं कि मद्धर प्रजेश की सरकार इसमें बहुत बहतरीन काम कर रही है, साथियों, मैं कई बार सोचता हूँ कि छिंदवाड़ा के जिन लोगों पर आपने लंबे समय तक भरोसा किया, वो आपके विकास को लेकर, इस खेत्र के विकास को लेकर इतना उदासिन क्यों रहे, इसका जबाब कुछ राजनितिक दलों की सोच में है, आजहादी के बाद, जिस दल ने सबसे ज़्यादा समय तक सरकार चलाई, उसने ही हमारे गाउं का भरोसा तोड़ दिया, गाउं में रहने वाले लोग, गाउं के स्कूल, गाउं की सडके, गाउं की बिजली, गाउं में भंडारण के स्थान, गाउं की अर्थ व्यवस्ता, कॉंग्रेज सासन के दौरान सबको सरकारी प्राफिकताओं में सबसे नीचले पाइदान पर रखा गया, भाई और बहनों देश की आधी से जादा आबादी जिन गाउं में रहती है उन गाउं के साथ इस तरह सोतेला वहवार करके देश आगे नहीं बढ़ सकता इसलिए 2014 के बाद जब आपने हमें सेवा का आउसर दिया तो हम गाउं की अर्थिववस्ता को गाउं में सुविधाओं को गाउं के लोगों के हीतों को सर्वोच्च प्रात्फिक्ता में ले आए हैं उज्वला योजना के तहट जो दस करोड गैस कनेक्शन मिले वो गाउं के लोगों को ही तो मिले हैं हमारी सरकार में गरीबों के जो देश भर में पौने चार करोड से भी अधिक गर मने हैं उस में से तीन करोड से अधिक गर गाउं में ही तो बने हैं और इसमें भी बड़ी बात ये है कि इन ज़्यादातर घरों में माली का नाहक हमारी बेहनों, बेटियों, माताओं का भी है हमारे यहां एक ऐसी tradition चली, गर हो तो पुरुष के नाम पर, दुकान हो पुरुष के नाम पर, गाड़ी हो पुरुष के नाम पर, खेत हो पुरुष के नाम पर, महिलाओं के नाम पर कुछ होता ही नहीं था हमने ये रिवाज बदला है और माली का नाहक हमारी माताए बहने बेटिया बड़े साथियों भाजपा की सरकार ने बेश की करोडों महिलाओं को घर की मालकिन बनाया है और आप जानते हैं आज के समय में पी-एम आवाज का हर गर लाख रुपिये से भी जादा कीमत का होता है यानि भाजपाने देश में करोडों करोडों दीदी करोडों दीदी को लखपती दीदी बनाया है मैं इस समी लखपती दीदियों को प्रणाम करता हूँ लखपती दीदी बन गई है मैं सभी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथ क्यों पी-एम सवभागी योजणा के तहट जिन धाई करोड घरों में बिजली पहुँची उनमें से जादातर गाउं के ही गर है गाउं के रहने वाले मेरे बाई बेन है गाउं के लोगों के लिए हमारी सरकार ने हर गर जल योजणा भी शुरू की है देश के नव करोड से अधीक ग्रामील परिवारों को घर में नल से जल मिलने लगा है यहाँ एमपी में भी गाउं में रहने वाले सिर्फ तेरा लाग परिवारों तक नल से जल पहुँचता था पहले की बात करता हूँ आज एमपी के गाउं में करीब करीब साथ लाग गरों तक नल से जल पहुँचने लगा है और आपका एक जिला तो सत परतिशत हो गया है साथियों हमारे गाउं के लोगों का पहले देश के बैंकों पर अधिकारी नहीं माना जाता था बुला दिया गया था गाउं के ज़्यादा था लोगों के पास ना बैंक खाते होते थे और ना ही उन्हें बैंकों से सुभीदा मिलती थी बैंक खाता ना होने की वेज़ा से सरकार जो पैसा गरीबों के लिए भेटती थी वो भी बीच में ही लूट जाता था हमारी सरकार ने इसे भी पुरी तरफ बदल दिया है हमने जनदन योजना चलाकर गाउं के 40 करोर से जादा लोगों के बैंक खाते खुलवाए हमने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के माद्यम से पोस्ट रफिस का उप्योग करके गाउंगों तक बैंकों की पहुँच बढ़ाई हमने लाखों बैंक मित्र बनाए बैंक सखियां को प्रसिशित किया आज इसका प्रभाव देश के हर गाउं में नजर आ रहा है देश के गाउं को जब बैंकों की ताकत मिली है तो खेती किसानी से लेकर व्यापार कारोबार तक सब में गाउं के लोगों की मदद हो रही है साथियों पहले की सरकारों ने भारत के गाउं के साथ एक और बड़ा अन्याय किया था पहले की सरकारे गाउं के लिए पैसे खर्च करने से बचती थी गाउं अपने आप में कोई वोट बैंक तो था ही नहीं इसलिए उन्हें नजरदाज किया जाता था गाउं के लोगों को बाढ़ कर कई राजनितिक दाल अपनी दुकान चला रहे थे भारतिय जनता पार्टी ने गाउं के साथ हो रहे इस अन्याय को भी समाप्त कर दिया है हमारी सरकार ने गाउं के विकांस के लिए भी तीजोरी खोल दी आप देखिए हर गर जल योजना पर साड़े तिन लाग करोड रुपे से जादा खर्च किया जा रहा है पी-एम आवास योजना पर भी लाखों करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं दसकों से अधिब अधुरी पड़ी सींचाई परियोजनाओं को पूरा करने के लिए एक लाग करोड रुपीय खर्च किये जा रहे हैं पी-एम ग्रामिल सड़क योजना पर भी हजारो करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं पिम किसान सम्माण निजी के तहद भी सरकार ने करिब करिब डाई लाग करोड रुपीय सीधे किसानों के बेंक खातों में बेजे हैं यहाँ MP के लगबग 90 लाग किसानों को भी 18,000 करोड रुपिये इस योजना के तहट मिले हैं इस निजी से रीवा के किसानों को भी करीब करीब 500 करोड रुपिया मिले हैं हमारी सरकार ने जो MSP बढ़ाई है उससे भी गाउं में हजारो करोड रुपिये अतिरिक्त पहुंचे हैं कोरोना के इसकाल में पिछले तीन साल से हमारी सरकार गाउं में रहने वाले गरीबों को मुप्त राशन दे रही है गरीब कल्यार की ये सोजना पर भी तीन लाग करोड रुपे से अधिक खर्च किये जा रहे हैं साथियों जब गाउं में विकास के इतने काम होते हैं जब इतना सारा पैसा खर्च होता है तो गाउं में रोजगार के आउसर भी बनते हैं गाउं में रोजगार स्वरोजगार को गति देने के लिए गाउं के लोगों को गाउं में ही काम देने के लिए केंदर सरकार मुद्रा योजना भी चला रही है मुद्रा योजना के तहर लोगों को बीते वर्षों में 24 लाग करोड रुपे की मदद दी गई है इससे गाउं में भी करोडों लोगों ने अपना रोजगार शुरू किया है मुद्रा योजना की बहुत बड़ी लाबारती भी हमारी बहने हैं, बेटियाएं, माताएं हैं हमारी सरकार की योजना किस तरह गाउं में महिला ससक्तिकन कर रही है गाउं में महिलाओं को आर्थी गुरुप से ससक्त कर रही है उसकी चर्चा आज हर तरफ है बीते नव साल में नव करोड महिलाएं सेल फिल गुरुप में शामिल हुई है यहां मद्दपदेश में भी पचास लाख से जादा महिलाएं स्वयम सहायता समू से जुड़ी है हमारी सरकार में हर स्वयम सहायता समू को बिना बेंगरटी 20 लाख रुपय तक का रण दिया जा रहा है कितने ही लगुद्यों की कमान अम महिलाएं ही सबाल रही है यहां तो राज सरकार ने हर जिले में दीजी कैफे भी बनाया है पिछले पंचायत चुनाओं में सेल्प हेल्प गुर्प से जुड़ी करीब सत्रा हजार बहने पंचायत प्रतिनिती के तौर पर चुनी गई है यह अपने आप में बड़े गर्व की बात है मैं मदप देश की नारी शक्ती को इसके लिए फिर एक बार बहुत बदाई देता हूँ साथियों आज यहां आजादी के अमरुत महोसों में समावेशी विकास का अभियान भी शुरू हुआ है यह विक्सीद भारत के निर्मार के लिए सबका प्रयास के भाव को ससक्त करने वाला है विक्सीद भारत के लिए देश की हर पंचयत हर संस्ता का प्रतिनिदी हर नागरिक हम सब को जुटना होगा यह तबी संभव है जब हर मुल्चुविदा तेजी से शत प्रतिशत लाभारती तक पहुँचे बिना किसी बेदभाव के पहुँचे इसमें आप सभी पंचयत प्रतिनिद्यों की भूमिका बहुत बड़ी है भाई और बैनों पंचयतों द्वारा खेती से जुड़ी नई ववस्ताओं को लेकर भी जागरुपता भ्यान चलाने की जरुत है प्राकृतिक खेती को लेकर आदेश में बहुत व्यापक स्थर पर काम चल रहा है यहां भी केमिकल खेती के नुक्सान के बारे में चर्चा हुई है हमने देखा कि कैसे हमारी बेटियों ने धर्ती मा की तकलिप के बारे में हम सभी को बताया नाट्य प्रोग करके धर्ती मा की बेदरा हम तक पहुँचाई है केमिकल वाली खेती से धर्ती मा का जो नुकसान हो रहा है बहुत आसान तरीके से हमारी इन बेटियों ने सब को समझाया है धर्ती की ये पुकार हम सभी को समझनी होगी हमें हमें हमारी मा को मारने का हक नहीं है ये दर्ती हमारी मा है उस मा को मारने का हमें अधिकार नहीं है मेरा अग्रह है कि हमारी पंचायते प्राकृतिक खेती को लेकर जन जाग्रण अभियान चलाए छोटे किसान हो पशू पालग हो मच्वारे भाई बहन हो इनकी मदद के लिए जो अभियान केंद्र सरकार चला रही है उसमें भी पंचायतों की बड़ी भागीदारी है जब आप विकास से जुड़ी हर गतिविती से जुड़ेंगे तो राश के सामुहित प्रयासों को मल मिलेगा यही अमृत काल में विक्सित भारत के निर्मान की उर्जा बनेगी साथियों आज पंचायती राज दिवस पर मदद प्रदेश विकास को नई गती देने वाली कई और परियोजनाओं का सिलान न्यास और लोकारपन हुआ है चिंदवाडा नेनपूर मनला फोर्ट रेल नाइन के बिजली करण से इस ठेत्र के लोगों की दिल्ली चेन्नई और हावडा मुंबई तक कनेक्टिविटी और आसान हो जाएगी इसका बड़ा लब हमारे आदिवासी भाई बेहनों को भी होगा आज चिंदवाडा नेनपूर के लिए नई ट्रेनों भी शुरू हुई है इन नई ट्रेनों के चलने से कई कस्पे और गाउं अपने जिला मुख्याले चिंदवाडा सीविनी से सीधे जुर जाएंगे इन ट्रेनों की मदद से नागपूर और जबलपूर जाना भी आसान हो जाएगा आज जो रिवा इतवारी चिंदवाडा नई ट्रेन चली है उससे भी अब सीविनी और चिंदवाडा सीधे नागपूर से जुर जाएंगे यह पूरा खेत्र तो अपने बनने जीवों के लिए बहुत प्रसिद्ध है यहां की बढ़ती हुई connectivity यहां परियाटन भी बढ़ाएगी और रोजगार के नए आउसर भी बनाएगी इसका बड़ा लाब यहां के किसानों को होगा विद्यार्थियों को होगा रेल्वे के डेली प्रेसिंजर्स को होगा छोटे कारोबारी और दुकानधारों को होगा यहांनि डबल इंजिन की सरकार ने आज आपकी खुश्या भी डबल किर दिदी है साथियों आज मैं आपका एक और बात के लिए आभार व्यक्त करना चाहता हूँ अभी सिवराज जी ने बड़े विस्तार चे वरनन्द किया कि इस रविवार मन की बात के सौ एपिसोड पूरे हो रहे हैं आप सभी के आशिरवाद आप सभी के स्ने और आपके योगदान की वज़े से ही मन की बात आज इस मुकाम तक पहुँचा है मद्द पुदेश के अनेकों लोगों की उपलब्दियों का जिक्र मैंने मन की बात में किया है यहां के लोगों की लखों चीठिया और संदेश भी मुझे मिलते रहे हैं इस बार रभी बार को मन की बात में फिर आप से मिलने के लिए मैं भी बहुत इंतजार कर रहा हूँ क्योंकि सेंचुरी है ना और हमार यहां तो सेंचुरी का जरा महत तो ज़्यादा ही होता है आप भर बार की तरह रभी बार को अवश्य मेरे साथ जुड़ियेगा इसी आगरके साथ मैं अपनी वास समाप्त करता हूँ एक बार फिर आप सभी को पंचाइती राज़ जिवस की अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की भारत मातागी, भारत मातागी, भारत मातागी, भारत भारत धन्यवाद, माननिय प्रदान मंतरी, श्री नरेंदर मोधी जी.